नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel में। दोस्तों, कुछ चीजें ऐसी होती हैं जो कि अपने आप में ही काफी शक्तिशाली होती हैं। जैसे कि आपकी रसोई में मौजूद कुछ मसाले ऐसे होते हैं जिनकी सुगंध बेहद ही तीव्र होती है और इनका तांत्रिक क्रियाओं में भी बेहद ही प्रयोग किया जाता है। जैसे कि आपने पहले भी सुना होगा, इलायची का, लौंग का अनेकों प्रकार के तंत्र में, मंत्र में, टोटकों आदि में प्रयोग किया जाता है। क्योंकि दोस्तों, आपकी रसोई में मौजूद इन तीव्र सुगंधित मसालों में एक ऐसी दिव्य शक्ति होती है जो कि अपने आसपास अदृश्य शक्तियों से शक्ति प्राप्त करने में सहायक होती है। इसीलिए दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम आपको सबसे शक्तिशाली लौंग का एक ऐसा उपाय बताएंगे कि आप लौंग का इस्तेमाल करते हुए कैसे इन अदृश्य शक्तियों से सहायता प्राप्त कर सकते हैं और अपनी हर प्रकार की मनोकामनाओं को पूर्ण कर सकते हैं। उससे पहले दोस्तों, अगर अभी तक आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो पहले आप इसे सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि हम हर रोज लाते रहते हैं ऐसे ही जबरदस्त वीडियो जिनसे आप अपने जीवन को सुखमय बना सकते हैं और जी सकते हैं एक सुखमय जीवन। दोस्तों, आपको बता दें कि लौंग एक ऐसी वस्तु है जिसका वशीकरण में सबसे अधिक इस्तेमाल किया जाता है। वहीं अदृश्य शक्तियों से सहायता प्राप्त करने के लिए ये प्रमुख रूप से प्रयोग की जाती है। यदि किसी व्यक्ति को धन की चाहत हो, धन कमाना चाहता हो या धन प्राप्ति करनी हो, तो वह लौंग के प्रयोग से अपनी हर प्रकार की मनोकामना को पूर्ण करवा सकता है। लेकिन उससे पहले आप धन की देवी माता लक्ष्मी को याद करते हुए एक बार कमेंट बॉक्स में जय माता दी, जय मां लक्ष्मी, हर हर महादेव, जय बजरंगबली एक बार कमेंट बॉक्स में अवश्य लिख दें। बल्कि कुछ जगहों पर भूत प्रेत आदि बाधाओं से निवारण के लिए पीड़ित व्यक्ति के घर से लौंग को मंगाया जाता है। वे इसीलिए मंगाया जाता है क्योंकि लौंग अदृश्य शक्तियों को अपनी ओर आकर्षित करती है। इसके अलावा दोस्तों, लौंग की जो आरती होती है वह भगवान हनुमान को अत्यंत प्रिय होती है। वहीं माता रानी को भेंट स्वरूप भी लौंग का जोड़ा चढ़ाया जाता है। दोस्तों, जो लोग भी हनुमान जी के भक्त हैं वे जानते हैं कि लौंग की हनुमान जी की आरती करने से, यानी लौंग के द्वारा हनुमान जी की आरती किए जाने से आपके जितने भी जीवन में शत्रु होते हैं, विघ्न डालने वाले होते हैं या फिर आपकी तरक्की आदि से जलने वाले जो व्यक्ति होते हैं, वे सभी आपको छोड़कर चले जाते हैं, यानी कि आपको उन सभी से छुटकारा मिल जाता है। और जो व्यक्ति हनुमान जी में आस्था रखते हैं वे लोग प्रतिदिन हनुमान जी की आरती लौंग से ही करते हैं। ऐसा करने से व्यक्ति जितनी भी शत्रुता और ईर्ष्या रखता है या फिर आपको जितना भी नुकसान पहुंचाने के बारे में सोच रहा होता है, उसकी शक्ति पूर्णतः नष्ट हो जाती है। बल्कि अगर आपको नुकसान पहुंचाना चाहता है तो उसका खुद का ही नुकसान होने लगता है।
और आपको खुद भी कुछ करने की आवश्यकता नहीं होती है। ये सभी कार्य अपने आप ही होने लगते हैं। आप चाहें तो इस्तेमाल करके भी देख सकते हैं। इसी प्रकार से अगर आप अपनी किसी भी विशेष प्रकार की मनोकामना को पूर्ण करवाना चाहते हैं तो आपको सिर्फ़ करना इतना है कि आपको एक बिल्कुल कोरा कागज़, बिल्कुल सफ़ेद रंग का कागज़ जिस पर कोई लाइन आदि ना बनी हुई हो, ऐसा एक कागज़ ले और उसके ऊपर लाल रंग की स्याही, यानी कि लाल रंग के पेन, स्केच पेन आदि से, यानी लाल रंग से अपनी इच्छा या मनोकामना जो भी है, वह आप उस पर लिख दीजिए। बस आपको ध्यान ये रखना है कि आपको केवल एक ही इच्छा या फिर एक ही मनोकामना लिखनी है, आपको एक से अधिक नहीं लिखनी है। उसके बाद अपनी उम्र से आधी लौंग आपको उस पर रख देनी है, यानी कि आपकी उम्र अगर 10 वर्ष है तो आप पाँच लौंग रखेंगे, अगर 20 वर्ष है तो 10 लौंग आप उस पर रख दीजिए, अगर 30 30 वर्ष आपकी उम्र है तो आप 15 लौंग उसके ऊपर रख दीजिए। अब आप इस कागज़ की एक पुड़िया बनाकर इसके ऊपर एक लाल रंग का धागा बांधकर तीन गांठ लगा दें। अब आपको इसे देसी घी में डुबोकर किसी भी मिट्टी के बर्तन में, दीपक में आदि में रख करके आपको अपने नजदीक के किसी भी मंदिर में, जहाँ पर माता रानी का मंदिर हो, वहाँ पर आपको इसे रख करके जला देना है। या फिर आप इसे अपने घर के मंदिर में, जहाँ पर आपकी माता रानी की तस्वीर या फ़ोटो या मूर्ति रखी हो, उसके सामने किसी भी कटोरी, बर्तन आदि में रख करके इसे देसी घी में डुबो करके आप जला दीजिए। और जब तक ये जलता रहे तब तक आपको माता रानी का स्मरण करते रहना है, या फिर आप उनके किसी मंत्र का जाप कर सकते हैं। या देवी सर्वभूतेषु लक्ष्मी रूपेण संस्थिता, नमस्तस्यै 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 नमो नमः। चाहे तो इस मंत्र का या फिर किसी भी बीज मंत्र का माता लक्ष्मी के लिए आप जाप करते रहें और साथ साथ अपनी मनोकामना को बोलते रहना है और माता रानी से प्रार्थना करनी है कि वे शीघ्र अतिशीघ्र आपकी यह मनोकामना पूर्ण कर दें। खास तौर पर अगर मनोकामना धन से जुड़ी हुई हो तो खास तौर पर माता लक्ष्मी को प्रणाम करते हुए आपको अपनी मनोकामना गहरे दिल से सोच करके कहनी है। दोस्तों, हो सकता है कि एक बार करने पर आपकी मनोकामना पूर्ण ना हो, तो आप इसे लगातार करते रहें। यानी जिस भी वार को आपने ये शुरू किया है, यानी कि सोमवार को या शुक्रवार को या किसी भी वार से शुरू किया है, तो अगली बार फिर से उसी वार को, यानी कि एक पूरे एक हफ़्ते के बाद दोबारा से करें। इस प्रकार से कुछ दिन लगातार करने से आपके जीवन की हर प्रकार की मनोकामना पूर्ण अवश्य होगी। ऐसी कोई मनोकामना नहीं है जो कि इस उपाय को करने के बाद पूर्ण ना हो। तो दोस्तों, आज की इस वीडियो में केवल इतना ही। कल फिर आपसे मुलाकात होगी एक और नई वीडियो के साथ। तब तक के लिए दे में इजाज़त, धन्यवाद। कमेंट बॉक्स में लिखना ना भूलें। जय माता दी, जय माँ लक्ष्मी, हर हर महादेव, जय बजरंगबली।